दोस्तों, क्या आपने सुबह सुबह Modi जी के साथ में फोटो ली? नहीं ली तो जाइए और जल्दी से ले लीजिए, वरना दिक्कत हो जाएगी। अगर आप university में स्टूडेंट हैं तो आपके नंबर भी कट सकते हैं। अब तक आप दोस्तों पेट्रोल पंप पर देखते होंगे तो आपको Modi जी दिखाई देते होंगे, जीते हुए खिलाड़ियों के बैनर पर देखते होंगे तो आपको Modi जी दिखाई देते होंगे, यहाँ तक कि चंद्रयान की लैंडिंग के टाइम में Modi जी ही दिख रहे होंगे। लेकिन अब कॉलेजों में भी आपको Modi जी के दर्शन होंगे। मुस्कुराती हुई Modi जी की तस्वीर कॉलेज के कोने-कोने में रखी हुई दिखेगी। आपके कॉलेज के कोने-कोने में Modi जी के नाम के सेल्फी पॉइंट बनाए जाएंगे और आपको उनके साथ सेल्फी भी लेनी होगी। मतलब हर जगह Modi ही Modi, यहाँ देखो तो Modi, वहां देखो तो Modi. मतलब अब सिर्फ नोट ही ऐसी चीज बची है जिस पर Modi जी नहीं होंगे, बाकी हर जगह Modi जी आपको दिखाई देंगे। अब जब देश के प्रधानमंत्री फोटो के इतने शौकीन हैं तो जनता पीछे कैसे रह सकती है? असल में दोस्तों, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने 2024 के आम चुनावों के करीब आते ही देश भर के कॉलेजों और यूनिवर्सिटीज को प्रधानमंत्री narendra modi की तस्वीर के साथ में एक सेल्फी पॉइंट बनाने के लिए कह दिया। चलिए माना आज का युवा जो है सेल्फी का बड़ा शौकीन है, आजकल का युवा कहीं भी जाता है तो सेल्फी जरूर लेता है, पर क्या कॉलेजों और यूनिवर्सिटीज में भी ये राजनीति का खेल शुरू करना सही है? Modi जी को सेल्फी खिंचवाने का इतना शौक है तो आप हर चौराहे पर उनकी तस्वीर या फिर उनके सेल्फी पॉइंट्स बनवा दीजिए, ताकि सभी लोगों को पता चल जाए कि भाई देश के प्रधानमंत्री विश्वगुरु Modi जी आपके बीच में आए हुए हैं आपका हालचाल लेने के लिए। भक्त भी चाहे तो सेल्फी के साथ साथ Modi जी के सामने सुबह शाम दंडवत प्रणाम कर सकते हैं। लेकिन पढ़ाई की जगह पर भी राजनीति कितनी सही है? क्या राजनेताओं की, पॉलिटिशियंस की तस्वीरें लगाकर उनके गुणगान करना सही है? दोस्तों, ये टाइम्स ऑफ इंडिया की खबर थी जिससे ये साफ होता है कि यूजीसी ने आदेश में क्या-क्या कहा है। यूजीसी सचिव मनीष जोशी ने अपने पत्र में लिखा है, युवाओं की ऊर्जा और उत्साह का उपयोग करने, उनके दिमाग को विभिन्न क्षेत्रों में भारत की प्रगति से प्रेरणा लेने का एक अनूठा अवसर है। आइए हम आपके संस्थान के भीतर एक सेल्फी पॉइंट स्थापित करके हमारे देश द्वारा की गई अविश्वसनीय प्रगति का जश्न मनाएं और उसका प्रसार करें। ऐसी सेल्फी पॉइंट का उद्देश्य विभिन्न क्षेत्रों में भारत की उपलब्धियों, विशेषकर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत नई पहलों के बारे में युवाओं में जागरूकता पैदा करना है। दोस्तों, ये फैसला उस वक्त लिया गया है जब देश में आम चुनाव नजदीक है। 2024 में लोकसभा चुनाव है और चुनाव प्रचार के लिए यूजीसी जैसे संस्थान भी काम पर लग गए हैं। सोचने वाली बात है, जिस तरह से Modi जी की सेल्फी के साथ उनके कामों का गुणगान किया जा रहा है, इससे एक बात तो बिल्कुल साफ है कि Modi जी को हीरो बनाने की कोशिश की जा रही है। दोस्तों, जब ये खबर सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो ये आग की तरह फैल गई। लोगों ने भी सरकार को खूब लताड़ना शुरू कर दिया। एक्स पर गौरव यादव लिखते हैं, यूजीसी ने देश की सभी university और कॉलेजेस में modi selfie पॉइंट लगाने के लिए कहा है। वैसे भी कॉलेजेस में पढ़ाई होती तो है नहीं, आप स्टूडेंट्स Modi जी का प्रचार करें। सेना, स्टूडेंट्स, मीडिया, आईएएस, आईपीएस, खुद प्रधानमंत्री अब प्रचार करने के लिए ही तो हैं।
एस डी गोल्डी लिखते हैं कि university और कॉलेजेस को एक पीरियड सेल्फी कैसे लें और भिन्न भिन्न की मुद्राएं कैसे बनाएं का भी शुरू करना चाहिए, इससे रील्स बनाने वालों का प्रोत्साहन बढ़ेगा। सत्या लिखते हैं किसी दिन नोट पर भी Modi जी का ही फोटो होगा। दोस्तों इसी तरीके के कई सारे ट्वीट सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं, लेकिन इसी बीच आपको एक और बहुत बड़ी खबर सुन लेनी चाहिए। असल में संसद में Modi जी ने कहा है कि मुझे जी या आदरणीय कहकर बिल्कुल मत बुलाना। ये खबर जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं वो हिंदुस्तान की है। इसमें Modi जी अपने सांसदों से जी जनाब करने के लिए मना कर रहे हैं क्योंकि इससे इनके बीच में दूरियां बढ़ती हैं। वहीं देश के उपराष्ट्रपति दोस्तों, कल ही इनका एक वीडियो वायरल हुआ था, उनके सामने ऐसे हाथ जोड़ते हैं जैसे उनसे बड़ा पद Modi जी का हो। अब जब यूनिवर्सिटीज़ में Modi जी के साथ फोटो का ट्रेंड शुरू करके सेल्फ ऑब्सेशन की सारी हदें पार कर ही दी गई हैं, तो सवाल यही उठता है कि क्या Modi जी बयानों में कुछ और हैं और असलियत में कुछ और हैं? इस सेल्फ ऑब्सेशन के बारे में आप क्या कहेंगे, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम farheen अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।